आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि इनमें से किस केस में F_1generation दोनों के दोनों पेरेंट्स जैसी होगी या दोनों पेरेंट्स को रिजेंबल करेगी। अब अगर हम मेंडल के लॉज ऑफ इनहेरिटेंस के हिसाब से चलते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने आता है लॉ ऑफ डोमिनेंस, जहाँ पर हम कंप्लीट डोमिनेंस का केस लेते हैं। मेंडल के अनुसार कोई भी कैरेक्टर जो है वो किसी एक जीन के कंट्रोल के अंडर होगा और इस जीन के दो ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स या दो एलील्स पॉसिबल हैं। एक तो डोमिनेंट एलील जो हमेशा ही खुद को एक्सप्रेस करता है और दूसरी रिसेसिव एलील जो कि डोमिनेंट एलील की प्रेजेंस में सप्रेस हो जाता है, एक्सप्रेस नहीं हो पाता। तो अगर हम कोई मोनोहाइब्रिड क्रॉस कैरी आउट करते हैं, यानी किसी एक कैरेक्टर की हम इनहेरिटेंस का पैटर्न देखना चाहते हैं कि किस तरीके से पेरेंट से प्रोजेनी में ये पास ऑन हो रहा है, तो यहाँ पर सपोज हम एक जीन का एग्जाम्पल ले लेते हैं जिसके हमारे पास दो एलील्स हैं, एक ए और दूसरी बी। तो इस केस में हम किसी भी पॉपुलेशन में कैसी कंडीशंस देख सकते हैं? या तो ये हो सकता है कि होमोजाइगस कंडीशन में ए वाली एलील हो, तो ऐसे केस में फिनोटाइप कैसा होगा, ए टाइप का फिनोटाइप हमको देखने को मिलेगा। दूसरा केस ऐसा भी हो सकता है कि जिसमें होमोजाइगस कंडीशन में किसी ऑर्गेनिज्म के पास बी हो, यानी दोनों बी वाली एलील्स हो, तो ऐसे केस में उसका फिनोटाइप बी टाइप का होगा, दूसरे टाइप का। लेकिन अगर हम बात करें ऐसे हेट्रोजाइगोट की जिसके पास एक ए एलील और एक बी एलील है, तो इस केस में लॉ ऑफ डोमिनेंस के अनुसार तो क्या होना चाहिए कि हमारी डोमिनेंट एलील ए लेके हम चल रहे हैं, रिसेसिव एलील बी लेके चल रहे हैं, तो क्योंकि बी हमारी एक्सप्रेस नहीं हो पाएगी ए के प्रेजेंस में, ए डोमिनेंट है तो वो बी को दबा देगा, इसलिए हेट्रोजाइगस कंडीशन में भी हमें डोमिनेंट वाला फिनोटाइप यानी ए टाइप का ही फिनोटाइप मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पे कह क्या रहे हैं कि हमने जब मोनोहाइब्रिड क्रॉस कैरी आउट किया, F_1generation की बात करें तो सपोज हमने एक प्योर ए और एक प्योर बी को आपस में क्रॉस किया, तो हमें जो पहली फीलियल जनरेशन मिलती है हमारी F_1generation, उसमें के सारे के सारे ही हेट्रोजाइगस होते हैं। तो डोमिनेंट में तो क्या होना चाहिए था कि डोमिनेंट वाले फिनोटाइप को इसे एक्सप्रेस करना चाहिए था, यानी अगर हम ए एलील को यहाँ पे डोमिनेंट लेके चल रहे हैं तो हमारा जो F_1generation में हमें हेट्रोजाइगस हाइब्रिड ऑब्टेन हुआ है, जो हेट्रोजाइगोट्स हमें मिले हैं, ये इस वाले पेरेंट को पूरी तरह से रिजेंबल करेंगे। लेकिन हमसे कह क्या रहा है क्वेश्चन में, ऐसी कंडीशन हमें बतानी है जिसमें F_1generation के हाइब्रिड्स दोनों पेरेंट्स को रिजेंबल करें, यानी इसका फिनोटाइप केवल ए जैसा नहीं बल्कि ए और बी दोनों से मिलता जुलता होना चाहिए। तो ऐसी कंडीशन सिर्फ तब हो सकती है जब ये जो हमारी दो एलील्स हैं इनमें से एक डोमिनेंट और एक रिसेसिव नहीं बल्कि दोनों आपस में को डोमिनेंट हो।
को डोमिनेंट से हमारा यही मतलब होता है कि कोई भी एलील दूसरी एलील को पूरी तरह से डोमिनेट नहीं कर पा रही है, सप्रेस नहीं कर पा रही है, और इसीलिए अगर कभी ये साथ में अपीयर होती है, यानी हेट्रोजाइगोट के अंदर जब दोनों एलील्स इकट्ठे प्रेजेंट हैं, तो ए एलील बी एलील को दबा नहीं पाएगी और इन दोनों की दोनों एलील्स का एक्सप्रेशन होगा। और एज अ रिजल्ट हम क्या देखेंगे कि हमारा ये जो फिनोटाइप यहाँ पर बनेगा ये दोनों ही पेरेंट्स जैसे ट्रेट्स जो है एग्जिबिट करेगा। तो को डोमिनेंट जब आपस में दो एलील्स होती हैं, को डोमिनेंस के केस में ही हम देख सकते हैं कि दोनों पेरेंट्स को रिजेंबल करते हैं F_1generation के हेट्रोजाइगोट्स। बाकी डोमिनेंस में तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, हमने देखा कि डोमिनेंट फिनोटाइप एग्जिबिट करेगा कंप्लीट डोमिनेंस के केस में। इनकम्प्लीट डोमिनेंस के केस में भी ऐसा होता है कि हेट्रोजाइगोट्स अपने डोमिनेंट पेरेंट को तो नहीं रिजेंबल करते हैं, लेकिन ये दोनों पेरेंट्स को भी रिजेंबल नहीं करते, दोनों से हट के ये कोई तीसरा फिनोटाइप दिखाते हैं, यानी एक इंटरमीडिएट फिनोटाइप यहाँ पे नजर आता है। तो ये भी हमारा आंसर नहीं है। और प्लियोट्रोपी हम तब बोलते हैं जब कोई एक पर्टिकुलर जीन सिर्फ एक सिंगल जीन प्रोडक्ट को नहीं बल्कि एक से ज्यादा ट्रेट्स को इन्फ्लुएंस कर सकती है। लेकिन यहाँ पर हम केवल एक ही जीन के इनहेरिटेंस की बात कर रहे हैं जिसकी दो एलील्स आपस में को डोमिनेंस शो कर रहे हैं, यानी इकट्ठे अगर प्रेजेंट होती हैं तो दोनों का एक्सप्रेशन हो जाता है और दोनों पेरेंट्स को F_1generation के प्रोजेनी रिजेंबल करते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे को डोमिनेंस हम कर देंगे। और इस तरह की कंडीशन का सबसे कॉमन एग्जाम्पल हमारे पास में होता है ह्यूमन बींग्स का एबीओ ब्लड ग्रुपिंग, क्योंकि ए और बी टाइप का ब्लड ग्रुप क्रिएट करने वाली जो दो एलील्स हैं वो अगर साइमल्टेनियसली प्रेजेंट होती हैं तो दोनों आपस में कोडोमिनेंट हो जाती हैं, कोई भी दूसरी को सप्रेस नहीं कर पाती और इसीलिए ब्लड ग्रुप ना ए रहता है ना बी रहता है, वो ए बी हो जाता है। जैसे हमने कहा दोनों ही पेरेंट्स को रिजेंबल करता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।